हेलो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं थर्ड पेपर का छठा यूनिट। यूनिट का नाम है शैक्षणिक नवाचार और पहल से परिचय। छठा यूनिट दस नंबर का है और दस नंबर हासिल कर सकने वाले सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। सबसे पहले बात करते हैं, पहला महत्वपूर्ण टॉपिक आता है आश्रम शालाओं का उद्देश्य के बारे में। इसमें देखिए, गुजरात में अनुसूचित जनजाति की बस्तियां मुख्यतः घने जंगली व पहाड़ी क्षेत्रों में हैं। ऐसे स्थानों पर शैक्षिक सुविधाओं का अभाव अनुसूचित जनजातियों के बालक बालिकाओं को शिक्षा से वंचित रख सकता है। इसके बीच शिक्षा सुविधाओं का विकास और प्रसार करने के लिए गुजरात सरकार ने सन उन्नीस सौ तिरपन चौवन में आश्रम शाला योजना को लागू किया। आश्रम शाला योजना कब लागू की गई? उन्नीस सौ तिरपन चौवन में। आश्रम शालाओं में अनुसूचित जनजाति के बालक बालिकाओं के लिए रहने, खाने पीने व शिक्षण की निःशुल्क व्यवस्था की जाती है। इतना आपको ध्यान रखना है आश्रम शालाओं के बारे में। और यहाँ पर हम बात करते हैं आश्रम शालाओं की वर्तमान स्थिति के बारे में। इसमें देखिए, वर्तमान में आश्रम शालाओं द्वारा युवाओं में प्रशिक्षण द्वारा व्यवसायिक कौशल विकसित किया जा रहा है ताकि वे खुद का व्यवसाय शुरू कर पाएँ।
इसी कारण व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्रों के पाठ्यक्रम में सुधार किया जा रहा है और बुनियादी प्रशिक्षण केंद्र को उद्योग केंद्रित कौशल विकास केंद्र के रूप में विकसित किया जाएगा।
बच्चों की स्वास्थ्य जांच, मध्याह्न जो दोपहर का भोजन है, पालन पोषण योजना का भी व्यवहारिक रूप में प्रयोग किया जा रहा है। इस योजना के अंतर्गत अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों में उच्च शिक्षा की आज जो आकांक्षाएं हैं उनको बढ़ने के कारण कॉलेज जाने वाले विद्यार्थियों के लिए छात्रावास खोले जाएंगे। इस तरह से आपको आश्रम शालाओं के बारे में ध्यान रखना है। और अब हम बात करते हैं एम वी फाउंडेशन हैदराबाद के बारे में। एम वी फाउंडेशन की स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में शिक्षाविद व इतिहासकार प्रोफेसर मामिडीपुड़ी वेंकट गेया की स्मृति में की गई। नाम ध्यान रखना है, मामिडीपुरी वेंकट गेया की स्मृति में की गई। यह फाउंडेशन बाल श्रम को रोकने के लिए युवाओं क्षमता वृद्धन का कार्य करता है। आंध्र प्रदेश के रंगारेड्डी जिले में बाल श्रम की स्थापना में जब लोगों का ध्यान खींचा तो इसके समाधान के लिए एम वी फाउंडेशन की स्थापना की गई। एम वी फाउंडेशन की स्थापना क्यों की? बाल श्रम की समस्या को ख़त्म करने के लिए या बाल श्रम को रोकने के लिए। इस तरह से आपको एक लाइन में अगर आंसर देना है तो इस तरह से ध्यान रखना है। इसके बाद में बात करते हैं एम वी फाउंडेशन की उपलब्धियों के बारे में। एम वी फाउंडेशन के प्रयासों से लगभग चार लाख बीस हज़ार बच्चे विद्यालयों में नामांकित किए गए। फाउंडेशन द्वारा छः हज़ार से ज़्यादा गाँवों में आवासीय ब्रिज कैंप क्रियान्वित किए गए, जिनसे लगभग पैंतालीस हज़ार बाल श्रमिक लाभान्वित हुए। देश में कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों की अवधारणा इनके ब्रिज कोर्स आधारित शिक्षण का ही विस्तृत रूप है। केंद्र व राज्यों द्वारा इनकी अवधारणाओं से प्रेरित होकर विविध परियोजनाओं का क्रियान्वयन किया गया। बाल अधिकार सुरक्षा फोरम और बाल श्रम रोको अभियान के अनुसार एम वी फाउंडेशन ने बाल श्रम के विरुद्ध खड़ा होने के लिए समुदायों को सफलतापूर्वक प्रेरित किया। उसने समुदाय को यह समझाने में सफलता हासिल की कि स्कूल जाना बच्चों का मौलिक अधिकार है। इस तरह से एम वी फाउंडेशन के बारे में आपको जानकारी रखनी है। अब हम बात करते हैं इसके बाद में होशंगाबाद विज्ञान शिक्षण कार्यक्रम के बारे में। होविशिका शॉर्ट में इस तरह से भी लिखा हुआ आ सकता है, तो आपको ध्यान रखना है होशंगाबाद विज्ञान शिक्षण कार्यक्रम।
इसमें देखिए भारत में विज्ञान शिक्षा के परिवर्तन की जो संभावनाएं हैं उनको उजागर करने के साथ साथ परिवर्तन की दिशा में व उसके क्रियान्वयन के विभिन्न आयामों के संदर्भ में काम करने की जरूरत साठ के दशक में महसूस की गई,
इसी दौरान उन्नीस सौ बहत्तर में मध्य प्रदेश में दो स्वैच्छिक संस्थाओं किशोर भारती और फ्रेंड रूरल सेंटर ने राज्य शासन के समक्ष सरकारी मिडिल स्कूलों में विज्ञान शिक्षा में नवाचार करने का प्रस्ताव दिया।
जिसे शासन ने मंजूरी दे दी। होविशिका या होशंगाबाद विज्ञान शिक्षण कार्यक्रम की सबसे बड़ी खूबी क्या रही? यही है कि उसने समूचे देश में शिक्षा के क्षेत्र में सृजनात्मक ऊर्जा को मुक्त किया और उसे एक मंच दिया। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। अब हम इसके बाद में बात करते हैं ऋषि वैली स्कूल के बारे में। इसमें देखिए जिद्दू कृष्णमूर्ति एक दार्शनिक, समाज सेवी एवं लेखक थे जिन्होंने शिक्षा शास्त्र पर भी कई किताबें लिखी हैं। इन्होंने सन उन्नीस सौ छब्बीस में ऋषि वैली स्कूल स्थापित किया, जिस पर एनी बेसेंट के विचारों का भी प्रभाव रहा। ये एक आवासीय विद्यालय है जिसे कृष्णमूर्ति के शिक्षा शास्त्रीय लक्ष्य को प्राप्त करने के उद्देश्य को ध्यान में रख करके खोला गया। ऋषि वैली तीन सौ पचहत्तर एकड़ में फैला हुआ है और चारों तरफ से पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इसके निकट छोटे छोटे गांव स्थित है। ये बातें आपको ध्यान रखनी है इसके बारे में। और इसी के साथ में कक्षा के अंदर और बाहर अंतः संवाद, समूह बैठक एवं समूह चर्चा एवं विद्यालय की विविध जो गतिविधियां हैं वो हैं और सामुदायिक सेवाएं और लिखित गतिविधियां शिक्षण के महत्वपूर्ण हिस्से हैं। यह विद्यालय प्रदूषण विहीन प्राकृतिक घाटी में स्थित है। इस तरह से इस विद्यालय के बारे में आपको ध्यान रखना है। और अब हम बात करते हैं शिक्षाकर्मी परियोजना के बारे में। शिक्षाकर्मी परियोजना एस के पी आपको ध्यान रखना है। स्वीडिश अंतर्राष्ट्रीय विकास agency SIDA S I D A की सहायता से राजस्थान में उन्नीस सौ सत्तासी से लागू की गई। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य क्या था? राजस्थान के दूरस्थ एवं सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े हुए गांवों में प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के साथ साथ उच्च स्तरीय गुणात्मक शिक्षा विशेष करके लड़कियों के लिए उपलब्ध करवाना। परियोजना इन क्षेत्रों में शिक्षकों की अनुपस्थिति को विशेष रूप से इंगित करती है। यह परियोजना विभिन्न स्वयंसेवी संगठनों की सहायता राजस्थान सरकार के अभिकरण राजस्थान शिक्षाकर्मी बोर्ड के क्रियान्वित की जा रही है। इतना आपको ध्यान रखना है। और इसके बाद में हम बात करते हैं लोक जुम्बिश परियोजना। लोक जुम्बिश परियोजना के बारे में देखिए, यह इस मान्यता पर आधारित थी कि प्राथमिक शिक्षा का सार्वजनिकरण करने के लिए समुदाय, बच्चे और शिक्षक के मध्य सहभागिता का संबंध विकसित करना आवश्यक है। समुदाय एवं बच्चों के कौशल और ज्ञान के साथ में स्कूल का संबंध बनाना भी जरूरी है। साथ ही शिक्षक के बच्चों के ज्ञान और कौशल को पोषित करने की योग्यता विकसित करना और समाज की अहमियत को पुनः स्थापित करना भी आवश्यक है। इस तरह से बिंदु ध्यान रखने हैं। और लोक जुम्बिश को समाज के वंचित वर्ग खास करके लड़कियों तक शिक्षा की पहुंच बनाने और शिक्षा के सार्वजनिकरण के उद्देश्य से सीडा भारत सरकार, सीडा आपने देख लिया ऊपर मैंने फुल फॉर्म बताई थी अभी एस I D A के बारे में, और भारत सरकार एवं राजस्थान सरकार की पहल पर उन्नीस सौ बानवे में प्रारंभ की गई, आरंभ की गई। इस तरह से ध्यान रखना है। और इसके बाद में अब हम बात करते हैं लहर कार्यक्रम में शिक्षण व्यवस्था के बारे में।
लहर कार्यक्रम में कक्षा एक व दो के छात्रों के कुल छः समूह कार्यक्रम निर्धारित करके शिक्षण कराया जाता था। प्रत्येक समूह निम्नलिखित तरीके से काम करता था। इसमें देखिए कौन कौन से तरीके से काम करता था। पहला देखिए, समूह एक व समूह दो को शिक्षक माइलस्टोन या स्तर के अनुसार पूरे समय तक शिक्षित समर्पित शिक्षण कराता था। दूसरा कार्य क्या था, समूह तीन में शिक्षक आंशिक रूप से शिक्षण कराता। चौथा समूह है छात्र आपस में एक दूसरे की मदद लेकर के अपना कार्य शिक्षण करते थे। समूह पाँच में छात्र आपस में एवं अन्य समूह के छात्रों से आंशिक मदद लेकर के अपने कार्य करते थे। और समूह छः में छात्र स्वयं अपने माइलस्टोन या स्तर के अनुसार शिक्षक के निर्देशानुसार अपना शिक्षण कार्य करते थे। इस तरह से बिंदु ध्यान रखने हैं। और अब इसके बाद में आगे हम बात करते हैं दूसरा दशक परियोजना के बारे में। दूसरा दशक परियोजना से पूर्व संचालित की गई लोक जुम्बिश परियोजना के अनुभवों को अपना करके तथा परिस्थितियों के अनुसार नई रणनीतियां सम्मिलित करके इस योजना में कार्य किया जा रहा है। उदाहरणार्थ एक क्या गया, सहभागिता। ग्रामीण समुदाय, किशोर किशोरियां, कार्यकर्ता सभी की भागीदारी से कार्य किया जाता है। परियोजना के कार्यों की समीक्षा एवं नियोजन में भी इन सब की भागीदारी रहती है। दूसरा कार्य क्या था, विकेंद्रीकरण। परियोजना की कार्यप्रणाली में सभी स्थानों पर विकेंद्रीकरण को अपनाया गया है, जिसके तहत ग्राम, संकुल और ब्लॉक स्तर पर सभी कार्मिक निर्णय लेने में स्वतंत्र हैं। तीसरा कार्य क्या किया गया, गुणवत्ता और प्राथमिकता को लेकर के। गुणवत्ता और प्राथमिकता में आपको ध्यान रखना है कि दूसरा दशक परियोजना में गुणवत्ता से किसी प्रकार का समझौता नहीं किया जाता। इसमें हमेशा गुणवत्ता को प्राथमिक जो स्थान है वो प्राथमिकता प्रदान की जाती है। इसके बाद में अब हम बात करते हैं दूसरा दशक कार्यक्रम की विशेषताओं को लेकर के। इसकी प्रमुख विशेषताएं निम्न हैं, जिनमें पहला है मूल्य। दूसरा दशक परियोजना का विश्वास संवैधानिक मूल्यों में है। इसमें न्याय, समानता, स्वतंत्रता, बंधुता, समाजवाद, लोकतांत्रिक एवं धर्मनिरपेक्षता आदि शामिल हैं। इसके बाद में दूसरा बिंदु देखिए, कार्य संस्कृति। इस परियोजना में कार्यरत व्यक्तियों के पदनाम आवश्यकतानुसार अलग अलग हैं, लेकिन एक स्तर पर सभी कार्मिक ही कहलाते हैं। वर्ष में दो बार होने वाले कार्मिक प्रशिक्षणों में सभी पदाधिकारी व कार्यकर्ता एक ही जगह पर आकर के बैठते हैं और साथ साथ सीखते हैं। एक ही जाजम पर बैठ कर के साथ साथ सीखते हैं। और अगला बिंदु है विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण में देखिए, कार्यों के संचालन में गांव स्तर से राज्य स्तर तक नीचे के ऊपर की ओर से ऊपर से नीचे की ओर समांतर संवाद चलता है। ब्लॉक स्तर पर उस ब्लॉक के परियोजना निदेशक अपने स्तर पर अपनी टीम के साथ में निर्णय लेते हैं। और चौथा बिंदु क्या है, समझौते स्वीकार नहीं होते इसमें। दूसरा दशक परियोजना में कार्यरत जो कार्मिक हैं उनकी सेवाओं को निम्नांकित परिस्थितियों तुरंत प्रभाव से निरस्त किया जाता है। इन मामलों में किसी प्रकार का कोई समझौता नहीं किया जाता, जैसे जेंडर असंवेदनशीलता, जातिगत व धर्मगत भेदभाव अगर करता है, वित्तीय अनियमितता रखता है, तो इस तरह के बिंदु आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं। और हमारा ये छठा यूनिट भी यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। बहुत कम समय में हमने छठे यूनिट के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर डिस्कशन कर लिया है। I hope आपके सारे डाउट्स इस वीडियो में दूर हुए हैं। फिर भी कोई डाउट रहता है, आपकी कोई भी समस्या रहती है, कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक भी शेयर करें और वीडियो को लाइक भी करें। Thank you for watching this video.